सुबह की भागदौड़ हो या फिर बहुत ज़ोरों की भूख लगी हो और जल्दी से कुछ बनाकर खाना हो तो दो उबले अंडे लीजिए और उनको काट लीजिए। तो welcome है आपका Samad's Kitchen में। बनाते हैं आज ये बहुत ही क्विक और इंस्टेंट सी रेसिपी। तो अंडों की जर्दी को अलग कर लेंगे और ये जो एग वाइट है इसको ऐसे रफली चॉप कर लेंगे, छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। तो ये रेसिपी सबकी फेवरेट है, सबको बहुत पसंद आती है, हर घर में बनाई जाती है। तो आज बनाइए थोड़े से मेरे स्टाइल में। और इस तरह से अंडे चॉप हो गए हैं सफ़ेदी, और अब एग की जो योक है यानी कि जर्दी उसको अलग कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने लिया हुआ है मेयोनीज़, तो ये तीन चम्मच मेयोनीज़ है और कटी हुई प्याज है, चाट मसाला थोड़ा सा, थोड़ी सी काली मिर्च और इन सभी चीज़ों को मिला लेंगे। नमक का इस्तेमाल नहीं करेंगे इसमें क्योंकि चाट मसाले में भी नमक होता है और हम जो बटर यूज़ करने वाले हैं वो भी सॉल्टेड है। तो अगर आप सॉल्टेड बटर ना यूज़ करें तो फिर आप उसमें नमक डाल लीजिएगा थोड़ा सा। अब जो सफ़ेदी को काट के रखा था उसको भी मिला दिया और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। दो ब्रेड स्लाइसेस हैं, तो आप जो सी भी ब्रेड खाते हैं, मल्टीग्रेन या फिर ब्राउन ब्रेड, वो ले सकते हैं। अच्छी तरह से बटर को लगा देंगे। और अब जो एग मिक्सचर तैयार किया है इसको लगाएंगे, इसमें अच्छी तरह से स्प्रेड करेंगे और चारों का किनारों में फैला देंगे, बटर को साइड भी लगाएंगे। और थोड़ा एक पैन लिया है मैंने नॉन स्टिक, थोड़ा बटर उसमें भी डाला, थोड़ा सा मेल्ट करेंगे और अब ये ब्रेड के ऊपर लगा देंगे। बस मीडियम लो फ्लेम पर इसको बेक करेंगे अच्छी तरह से और ऊपर साइड में भी बटर लगा देंगे जिससे ये अच्छा सा क्रिस्प हो जाए। तो बटर का इस्तेमाल इसमें थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है, आप अपने हिसाब से कम कर सकते हैं। और धीमी आंच पर सेकेंगे तो क्रिस्प हो जाएगा, पर थोड़ी सी देर लगेगी क्रिस्प होने में अगर कम बटर का इस्तेमाल करेंगे। और अब पलट करके इस साइड से भी सेकेंगे और बिल्कुल गोल्डन होने तक इसको सेकने देंगे। तो ये तैयार हो गया हमारा बहुत ही इंस्टेंट और tasty egg sandwich. तो अभी ये थोड़ा सा करारा कम है इस साइड में, तो उधर से भी पलट करके सेक लेंगे इसको। ये देखिए कुछ ऐसा गोल्डन होने तक इसको सेकिए और एंजॉय करिए। तो इस एग सैंडविच को आप एंजॉय कर सकते हैं अपने पसंद के किसी भी सॉस के साथ, चाय के साथ, या फिर जैसे मर्ज़ी आप इसको खाएं। लंच बॉक्स में भी पैक कर सकते हैं बच्चों के। और यहाँ पर सर्व किया है टोमेटो सॉस के साथ। तो अंडे की बहुत आसान और ज़बरदस्त सी रेसिपीज़ हमारे चैनल samadskitchen पर मौजूद हैं, जिसको कि आप एक्सप्लोर करिए और देखिए आपको बहुत पसंद आएंगी। तो बस ऐसे ही आसान और बहुत झटपट यूनिक सी रेसिपी लेकर के डेली मैं Samad's Kitchen में आती रहती हूँ। तो देखते रहिए Samad's Kitchen. Thank you so much.